आप सभी को मेरा हारदिग नमस्कार मेरा नाम अभिज्यान अलख पांडे है मैं ग्यारा वर्ष का हूँ आज मैं आफ तब की समक्ष दक्टर गुष्णु सक्सेना जी की एक कविता मैं वही पर खड़ा तुमको मिल जाओंगा सुनाने जा रहा हूँ अश्क पी लूँगा और गम अठा लूँगा मैं तेरी आदो को सो जाओंगा ओड़ करूँ मैं वही पर खड़ा जब भी बारश की गूंदे भिगूए तुम्हे सोच लेना कि मैं रो रहा हूँ कहीं जब भी हो जाओं भी चैन ये मानना खूल कर आँख मैं सो रहा हूँ कहीं तूट कर कोई कैसे बिखरता यहां देख लेना कोई आई न तोड़ करूँ मैं वही पर खड़ा तुमको मिल जाओंगा जिस जगा जाओगे तुम मुझे छोड़ करूँ रास्ती में कोई तुमको पत्थर मिले सोचना कैसे जिन्दा रहे आज तक वो कहेगा जमाने ने दिखोकरे चाहे कितने ही ताने सहे आज तक भूल पाता नहीं उमर भर दर्द जब भूल पाता नहीं उमर भर दर्द जब कोई जाता है अपनों से हूँ मोड कर दर्वही करे खड़ा मैं तो जब जब जदी के किनारे गया मेरा लेरो ने तंतर बतर कर दिया पार हो जांगा पूरी उमीद थी उठती भवर उने पर मन में डर भर दिया रेत पर बैठ कर जो बनाए थे घर रेत पर बैठ कर जो बनाए थे घर आ गया हूँ उन्हें आज फिर फोड कर मैं वहीं पर खड़ा तुमको मिल जाओंगा जिस जगा जाओगे तुम मुझे छोड कर अश्क पी लूँगा और गम उठा लूँगा मैं तेरी आदो को सोग जाओंगा ओड कर मैं वहीं पर खड़ा झाल